Welcome to electricaldose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। Guys, GMRC Gujarat metro rail corporation limited, जो कि एसपीवी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का और गवर्नमेंट ऑफ गुजरात का। दोस्तों यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई हैं। कौन-कौन सी पोस्टों के लिए वैकेंसी है? देखिए, स्टेशन कंट्रोलर की वैकेंसी है, ट्रेन ऑपरेटर की वैकेंसी है, बी बी टेक डिप्लोमा वालों के लिए, और ब्रांचेस लगभग सभी एलिजिबल हैं। सीआरए की वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स की वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल की वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर सिविल की वैकेंसी है। आईटीआई वालों के लिए maintainer, fitter electrical and electronics की वैकेंसी है। देखिए दोस्तों, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, कोई दो राय नहीं है इसमें, all over India candidates eligible है। लेकिन यहाँ पर क्या उन्होंने एलिजिबिलिटी के लिए एक क्या एक रखा बाधा बनाई है इन्होंने, ये रखा है कि जो गुजराती लैंग्वेज इसमें एग्जाम में पूछी जाएगी उनमें आपको मिनिमम क्वालिफाइंग जो नंबर है वो सिक्योर करने पड़ेंगे। अगर आपने मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर सिक्योर नहीं किए तो आपको फर्दर रिक्रूटमेंट में आगे नहीं बढ़ाया जाएगा, फर्दर रिक्रूटमेंट से बाहर कर दिया जाएगा। मिनिमम आपको क्वालिफाइंग नंबर स्कोर करने होंगे और जो गुजराती लैंग्वेज में आप नंबर स्कोर करेंगे वो फर्दर सिलेक्शन में काम नहीं आने वाला है। बस आपको क्वालिफाइंग नेचर बनाया गया। अगर आप गुजराती लैंग्वेज को क्वालिफाई करते हैं तो then you are eligible for the further recruitment, और अगर आप नहीं क्वालिफाइंग करते हैं तो आप फर्दर रिक्रूटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं हैं। और अगर आप क्वालिफाइंग कर लेते हैं तो ये नंबर भी आपका कोई मायने नहीं रखता, बस आपका जो टेक्निकल के नंबर्स हैं वही मायने रखते हैं। ठीक है, बेसिकली आप समझ लीजिए कि आपको क्वालिफाइंग करना पड़ेगा गुजराती लैंग्वेज में। चलिए इसका डिटेल एडवर्टीजमेंट में जो है वो डाउनलोड कर लेता हूँ। देखिए जो इंपॉर्टेंट फैक्ट रहते हैं किसी भी वैकेंसी के लिए, मैं स्टार्टिंग के एक मिनट में डिस्कस करने की कोशिश करता हूँ ताकि जो कैंडिडेट्स स्किप करने वाले हैं वीडियो को वो स्किप कर दें। इसका फुल नोटिफिकेशन मैं डाउनलोड कर लेता हूँ और आपको बताता हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें इस नोटिफिकेशन में मेंशन की गई हैं। यहाँ पर दोस्तों इस पीडीएफ को मैंने डाउनलोड कर लिया है, टेंथ मई 2023 की ये डेट दी है। देखिए इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गया है 10 मई 2023 से। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा, पीडीएफ को डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा। 9 जून तक दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास करीब एक मंथ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन की वैकेंसी है, filled up on direct recruitment basis है for a period of 5 year initially on contractual basis. तो जो पहला साल है दोस्तों वो कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे होगा, ठीक है। 5 साल के बाद आप परमानेंट हो सकते हैं। डेट ऑफ टेस्ट की बात कर ले तो इन्होंने पहले भी नोटिफाई करके रखा, जुलाई 2023 में इसकी डेट ऑफ टेस्ट हो सकती है, date of examination, date of CBT कह सकते हैं। और यहाँ पर देखिए स्टेशन कंट्रोलर की जो वैकेंसी है इसका जो ग्रेड पे होने वाला है वो 33,000 से ग्रेड पे होने वाला है, ठीक, ग्रेड इन आईपीए। ये 5 साल के बाद आपका ग्रेड पे हो जाएगा। स्टेशन कंट्रोलर की पोस्ट है, टोटल 150 वैकेंसी है, जनरल की 61 है, एस ई बी सी की 41 है, एस सी की 11, एस टी की 22 है और ई डब्ल्यू एस की 15। Diploma in mechanical engineering, electrical engineering, computer science, electronics and electronics में, कम्युनिकेशन में एलिजिबल है। 18 साल से 28 साल के उम्मीदवार इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जो आपकी एज लिमिट है वो रेलवे की स्टैंडर्ड के हिसाब से होगी, ए वन होनी चाहिए। सीआरए के लिए दोस्तों आप कस्टमर रिलेशन ऑफिसर के लिए आप दोस्तों असिस्टेंट के लिए साइंस ग्रेजुएट मांगा, science graduate in physics, chemistry, mathematics discipline from a government recognise university.
जेई इलेक्ट्रिकल के लिए दोस्तों diploma in electrical engineering total इकतीस वैकेंसियां हैं। कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन आप देख लीजिएगा। जेई इलेक्ट्रिकल के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए अट्ठाईस वैकेंसियां हैं, जेई मैकेनिकल के लिए बारह वैकेंसियां हैं, जेई सिविल के लिए छः वैकेंसियां हैं और मेंटेनर फिटर मतलब आईटीआई वालों के लिए आईटीआई के, के लिए यहाँ पर टोटल अट्ठावन वैकेंसियाँ हैं, जिसमें जनरल की चौबीस, ओबीसी की सोलह, एससी की चार, एसटी की नौ, ईडब्ल्यूएस की पाँच। अट्ठारह साल से पच्चीस साल के उम्मीदवार इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। आईटीआई वालों के लिए साठ वैकेंसियाँ हैं, जिसमें अट्ठारह साल से पच्चीस साल के उम्मीदवार इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं मेंटेनर इलेक्ट्रीशियन की। इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए दोस्तों यहाँ पर तैंतीस वैकेंसियाँ हैं, अट्ठारह साल से पैंतीस साल के उम्मीदवार इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। देखिए, और अगर हम इन इंपॉर्टेंट चीज़ों की यहाँ पर बात कर सकते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ candidate also have along with also along with higher qualification in respective discipline can also apply. यहाँ पर क्वालिफिकेशन वगैरह, जॉब प्रोफाइल वगैरह दिया है कि आप जॉब प्रोफाइल में आपको क्या क्या करना होगा, ये सब चीज़ें दी गई है। सिलेक्शन ऑफ प्रोसीजर की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए आपका रिटन एग्जामिनेशन हंड्रेड बेसिस हंड्रेड मार्क्स का होगा और गुजराती लैंग्वेज का टेस्ट बीस मार्क का होगा। मिनिमम जनरल कैंडिडेट को sixty five percent marks secure करने होंगे और जो S C S T O B C और P W E W S category है उन्हें मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स सिक्योर करने होंगे in the test of Gujarati language shall only consider for selection. The marks in Gujarati language will not be consider for merit list. ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी थी। एग्जामिनेशन पैटर्न की बात कर लेते हैं, जो स्टेशन कंट्रोलर, ट्रेन ऑपरेटर और जेई के लिए तो टोटल 120 क्वेश्चन आएंगे, दो घंटे का पेपर होगा। गुजराती लैंग्वेज के 20 क्वेश्चन होंगे, लॉजिकल एबिलिटी और रीजनिंग के 20 क्वेश्चन, क्वांटिटी एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश के 20 क्वेश्चन और टेक्निकल नॉलेज के टोटल 40 क्वेश्चन होंगे। गुजराती लैंग्वेज से क्वालिफाइंग नेचर का होगा। आईटीआई वालों के लिए बात कर लेते हैं तो यहाँ पर दो घंटे का टाइम होगा दोस्तों, एक सौ सौ क्वेश्चन होंगे, जिसमें चालीस क्वेश्चन टेक्निकल गुजराती लैंग्वेज के बीस क्वेश्चन, लॉजिकल एबिलिटी के पंद्रह क्वेश्चन, क्वांटिटी एप्टीट्यूड के दस क्वेश्चन, जनरल इंग्लिश के पंद्रह क्वेश्चन होंगे। Syllabus for respective post for available, जल्दी ही आपको सभी पोस्टों का जो रेस्पेक्टिव डिसिप्लिन का सिलेबस होगा वो इसी साइट पे अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही इसका फुल सिलेबस आएगा डिटेल में तो आप सभी लोग को वीडियो के माध्यम से सूचित कर दूंगा। निगेटिव मार्किंग की बात कर ले तो यहाँ पर लिखा हुआ है there will be a negative marking for wrong answer marked in objective, one fourth की निगेटिव मार्किंग पॉइंट जीरो टू फाइव की निगेटिव मार्किंग है। देखिए इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें मेडिकल क्राइटेरिया के बारे में वगैरह दी हुई हैं। ट्रेनिंग एंड कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की बात के लिए देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि the selected candidate shall be appointment on training cum probation period for two years. The training period of two years divided as organization requirement which includes classroom training and technical training. तो ये ट्रेनिंग का कुछ पार्ट है। During the training on the probation period candidates shall be required to pass various examination based on outcome of examination and successful of completion of probation period candidate shall be appointment on contractual basis. पाँच साल के लिए आपको कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे किया जाएगा with IDA pay scale for current advertisement vacancy. यहाँ पर कुछ कॉन्सोलिडेटेड पे दिया गया हुआ है कि पहले साल आपको स्टाइपेंड में सोलह हज़ार मिलेगा और आफ्टर ट्रेनिंग पीरियड आपको अठारह हज़ार पर मंथ मिलेगा।
एज रिलैक्सेशन ओबीसी को तीन साल का, एस सी को पाँच साल का मिलने वाला है और ईडब्ल्यूएस को भी। और फॉर्म फीस की बात कर लेते हैं, जनरल और अनरिजर्व कैटेगरी के छः सौ रुपये फॉर्म फीस है, एस ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये फॉर्म फीस है, एस सी और ईडब्ल्यूएस के लिए दोस्तों यहाँ पर एक सौ पचास फॉर्म फीस रखी गई है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों इसका स्टार्ट हो चुका है। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए फॉर्म भी फिल कर सकते हैं। तो जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा दोस्तों, मतलब फुल सिलेबस के लिए जो नोटिफिकेशन है वो आएगा तो आपको बता दिया जाएगा। और इसका जो रिटन टेस्ट है दोस्तों वो मेजर सिटीज़ ऑफ गुजरात में होगा, ठीक है। तो जो भी गुजरात की मेजर सिटी हैं, चाहे वो सूरत हो, अहमदाबाद हो, इन सब में आपका एग्जामिनेशन शेड्यूल्ड होगा। तो होपफुली दोस्तों आप सभी लोगों के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट साबित हुई। वीडियो पसंद आने पर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks watching this video, see you next time.